नमस्ते बच्चों, स्वागत है आप सबका हर घर पाठशाला और जी टीवी की इस नई वीडियो में। इस वीडियो में हम आज ईश्वर के प्रति अनुराग, जो कि आठवां अध्याय है हमारे अतीत सामाजिक विज्ञान सातवीं की पुस्तक है, तो उसमें हमने आज अभी तक जो पढ़ा वो पढ़ा ईश्वर के बारे में, जो दक्षिण के संत हैं नयनार और अलवार संतों के बारे में हमने जाना। उसके बाद हमने सूफियों, नाथपंथियों और योगियों के बारे में जाना। सूफियों के बाद कई सारे अन्य भक्ति मार्गों के बारे में जाना और उसके बाद हम सिल, सिलसिला के बारे में जान रहे थे। तो सिलसिला के बाद आगे आगे के पृष्ठों में हम पढ़ते हैं कि क्या हमें देखने को मिलता है। तो हमने यहाँ तक पढ़ा था कि जो महत्वपूर्ण औलिया की लंबी परंपरा थी, जिसमें अजमेर के ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, दिल्ली के कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, पंजाब के बाबा फरीद और दिल्ली के ख्वाजा मोइनुद्दीन औलिया और गुलबर्ग के बंदा नवाज गिसुदराज थे। सूफी संत अपनी खानकाहों में विशेष बैठकों का आयोजन करते थे, जहां पर सभी भक्तगण, जिसमें शाही घरानों के लोग और अभिजात और आम लोग शामिल थे, ये सब शामिल थे। इन खानकाहों में वे आते थे, वे आध्यात्मिक विषयों पर चर्चा करते थे, अपनी दुनियादारी की समस्याओं को सुलझाने के लिए संतों से आशीर्वाद मारते थे और संगीत और नृत्य के जलसों में शामिल होकर चले जाते थे। तो ये एक खानकाह का चित्र है जहाँ पर सूफी संत अक्सर रहते हैं, उस जगह को हम खानकाह कहते हैं। यहाँ कुछ खानकाह में से स्त्रियाँ कुछ ले रही हैं। अक्सर ये समझते थे, अक्सर लोग ये समझते थे कि सूफी औलियाओं के पास जो हैं चमत्कारिक शक्तियाँ होती हैं जिनसे आम लोगों को बीमारियों और तकलीफ़ों से छुटकारा मिल सकता है। सूफी संत की दरगाह एक धर्म तीर्थ बन जाता था जहाँ ईमान धर्म के लोग हज़ारों की संख्या में इकट्ठा होते थे। तो मालिक प्रभु की खोज, जलालुद्दीन रूमी तेरहवीं सदी का एक महान सूफी शायर था। वह ईरान का रहने वाला था और उसने फारसी में काव्य रचना की। उसकी कृति का एक उदाहरण प्रस्तुत है कि उसका, उसकी कीर्तियों का एक उदाहरण प्रस्तुत है। वो ईसाइयों की सूली पर नहीं था, मैं हिंदू मंदिरों में गया, वहाँ भी उसका कोई नामो निशान नहीं था, ना वो ऊंचाइयों में मिला ना वो खाइयों में मिला। मैं मक्का, जो मक्का है उसके काबा में भी गया, वो नहीं था वहाँ। मैंने उसके बारे में दार्शनिक अविसेन्ना से पूछा, वो अविसेन्ना की पहुँच से परे था। मैंने अपने दिल में झांका, यही उसकी जगह थी, मैंने उसे वहीं पाया, वो और कहीं नहीं है। तो अब हम उत्तर भारत में धार्मिक बदलाव के बारे में जानेंगे।
तेरहवीं सदी के बाद उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन की एक नई लहर आई। ये एक ऐसा युग था जब इस्लाम, ब्राह्मणवादी, हिंदू धर्म, सूफी मत, भक्ति की विभिन्न धाराओं ने नाथपंथी, सिद्धि तथा सिद्धि, सिद्धों और योगियों ने परस्पर एक दूसरे को प्रभावित किया। हमने देखा कि नए नगरों और राज्यों का उद्भव हो रहा था और लोग अपने लिए नए नए व्यवसायों और नई नई भूमिकाएँ खोज रही थी। ऐसे लोगों के में विशेष रूप से शिल्पी, कृषक, व्यापारी, मजदूर और इन नए संतों के विचारों को सुनने के लिए इकट्ठा हो जाते थे, फिर वे उनका प्रचार करते थे। तो ये चैतन्य देव हैं सोलहवीं शताब्दी के भक्ति जो बंगाल के एक भक्ति संत हैं, इन्होंने राधा कृष्ण के प्रति निष्काम भक्ति भाव का उपदेश दिया। इस चित्र में आप उनके अनुयायियों के एक समूह को आनंद में नाचते हुए देख सकते हैं। तो उनमें से कबीर और बाबा गुरु नानक जैसे कुछ संतों ने अपने आडंबरपूर्ण रूढ़िवादी धर्मों को भी अस्वीकार कर दिया। तुलसीदास और सूरदास जैसे कुछ संतों ने उस समय विद्यमान विश्वासों और पद्धतियों को अस्वीकार करते हुए उन्हें सबकी पहुँच में लाने का प्रयत्न किया। तुलसीदास ने ईश्वर को राम का रूप में धारण किया। अवधि बोली में लिखी गई तुलसीदास की रचना रामचरितमानस भक्तिभाव की अभिव्यक्ति और साहित्यिक कृति दोनों ही दृष्टि से महत्वपूर्ण है। सूरदास श्री कृष्ण के अनन्य भक्त थे। उनकी रचनाएँ सूरसागर, सूर सारावली और साहित्य लहरी में संग्रहित हैं और उनके भक्तिभाव को अभिव्यक्त करती हैं। असम में शंकरदेव इन्हीं के समकालीन थे जिन्होंने विष्णु की भक्ति पर बल दिया और असमीय भाषा में कविताएँ और नाटक लिखी। उन्होंने उन्होंने नामघर स्थापन, स्थापित करने की पद्धति चलाई और जो आज तक चल रही है। इस परंपरा में दादू दयाल, रविदास, मीराबाई जैसे संत शामिल हुए और मीराबाई एक राजपूत राजकुमारी थी जिनका विवाह सोलहवीं शताब्दी में मेवाड़ के एक राजसी घराने में हुआ था। मीरी, मीराबाई रविदास जो कि अस्पृश्य जाति के माने जाते थे, उनकी अनुयायी बन गई। वे कृष्ण के प्रति समर्पित थी और उन्हें अपने गहरे भक्ति भाव से कई भज, भजनों में अभिव्यक्त किया है। उन्होंने गीतों से उनके गीतों ने उच्च जातियों के रीति नियमों को खुली चुनौती दी और यह गीत राजस्थान और गुजरात के लोक संग्रहण में काफ़ी महत्वपूर्ण हुए। तो यहाँ देख सकते हैं हम इस चित्र में देख पा रहे हैं कि किन किन संतों का प्रभाव जो था वो किन किन भारत के राज्यों या किन किन क्षेत्रों में था। तो इस यहाँ पे हम गुरु नानक, दादू, सूरदास, कबीर, रैदास, बल्लभाचार्य, एकनाथ, तुकाराम जो हमने संतों के बारे में पढ़ा, इसको हम पोज करके, आप पोज करके देख सकते हैं। चैतन्य देव, शंकर देव, पुंदरदास और इधर साउथ में भी हम भारत के चित्र पर संतों की जो है अभिव्यक्ति को देख सकते हैं।
तो अब शंकरदेव की भक्ति सार एक शरण नाम धम, नाम धर्म के नाम से जाना गया। शंकरदेव की शिक्षाएँ भागवत गीता और भागवत पुराण पर आधारित है। उन्होंने ज्ञान के प्रसार के लिए मठों को प्रोत्साहित किया और उनकी प्रमुख रचना में कीर्तन घोष था। इन संतों में से अधिकांश का विशिष्ट अभिलक्षण ये था कि इनकी कृति, कृतियाँ जो थी क्षेत्रीय भाषाओं में लिखी गई और इन्हें आसानी से गाया जा सकता था। ये काफ़ी लोक, लोकप्रिय रही और ये अधिकतर निर्धन, सर्वाधिक वंचित समुदाय और महिलाओं में जो थी वो काफ़ी लोकप्रिय रही। और इस तरह से आज मिलने वाले गीत संतों की रचनाएँ ही हैं साथ साथ उन पीढ़ियों के लोगों की रचनाएँ मानी जा सकती हैं जो उन्हें गाया करते थे। वे हमारी जीती जागती संस्कृति की निशानी बन गई। तो ये एक मीराबाई का एक चित्र है जो भक्ति भाव में लीन है। तो ये हम अपने सामने एक राणा के राजमहल से परे मीरा का द्वारा के के द्वारा गाया हुआ गीत देख सकते हैं या आप पढ़ सकते हैं इसको पॉज करके। और इसके बाद हमने कबीर को एक नज़र से हम देख देख पाते हैं। कबीर संभवतः सोलहवीं या पंद्रहवीं सदी में हुए थे। वे एक अत्यधिक प्रभावशाली संत थे। उनका पालन पोषण बनारस के आसपास मुस्लिम जुलाहा यानी कि बुनकर परिवार में हुआ था। उनके जीवन के बारे में बहुत कम जानकारी है। हमें उनके विचारों की जानकारी, उनकी साखियों और पदों के विशाल संग्रह में मिलते हैं। उनकी जो रचनाएँ थी वो उन्होंने घुमंतु भजन गायक जो गायकी करके उन्होंने की थी और बाद में उनको बीजक पंचवाणी गुरु ग्रंथ साहिब में सुरक्षित किया गया। एक सच्चे प्रभु की खोज में कबीर के द्वारा लिखी गई ये बोली गई एक रचना है तो उसको पॉज करके हम पढ़ सकते हैं। ये ये एक रचना। इसके बाद हम फोटो देख पा रहे हैं कबीर की। कबीर के उपदेश प्रमुख धार्मिक परंपराओं की पूर्ण व प्रचंड अस्वीकृति पर आधारित थे और उन्होंने आडंबरपूर्ण पूजा के सभी रूपों का मजाक उड़ाया। उनकी बोलचाल की भाषा जो थी आम थी। अब कबीर निराकार परमेश्वर में विश्वास रखते थे। उन्होंने जो उपदेश दिया वो भक्ति के माध्यम से मोक्ष की प्राप्ति का था और हिंदू मुसलमान जो थे वो दोनों उनके अनुयायी हो गए। तो कबीर की अपेक्षा में गुरु नानक को हम अधिक जानते हैं। उनका जन्म तलवंडी में हुआ था, करतारपुर साहिब में। तो उन्होंने करतारपुर साहिब में एक डेरा की स्थापना की और उसके बाद उन्होंने कई सारी यात्राएँ की और उन्होंने कई सारे शब्द गाए और उन्होंने सभी भेदभावों को नज़रअंदाज करके एक सांझी रसोई में इकट्ठे खाना पीना शुरू किया, जिसे लंगर कहा गया। और उन्होंने एक धार्मिक स्थल नियुक्त किया था जिसे धर्मसाल कहा गया और इसे गुरुद्वारा आज कहते हैं। तो ये बाबा गुरु नानक जी के द्वारा। हाँ बाकी रचना जो है आप इसमें पढ़ सकते हैं जो पॉज करके हम पढ़ सकते हैं। उन्होंने काफ़ी सारे अनुयायी उसके बाद उनके हुए, उसके बाद बहुत सारे गुरु हुए, सिखों के दस गुरु माने जाते थे, अंतिम तेग बहादुर जी भी माने गए। और उसके बाद उनने उनका जो सिखों का महत्वपूर्ण एक मंदिर है वो हरमंदिर साहिब स्वर्ण मंदिर है जो कि अमृतसर में है। और उन्नीस सोलह सौ निन्यानवे में गुरु गोविंद साहब ने खालसा पंथ की स्थापना की।